जैसल मेर से ख़वर आपको बताएं गोरबंध होटेल में बिगडी है विदायक प्रशांत बहरवा की तब्यद जवाहिर चिकित साला लाया गया विदायक को मंत्री साले मुहमद भवर सिंग लेकर पहुंचे है अस्पताल विदायक की करवाई जा रही है सोनोग्राफी लक्षवन हमारे स्योगी जादा जानकारी के लिए हमारे साथ इसी ख़बर पर लक्षवन क्या कुछ अपडेट मिल पारी है तब्यद कैसी है क्या जानकारी तब्यद बिल्कुल दुरुस्त है मुझे लगता रूटीन चेक अप के लिए प्रशांद बेरवाजी ने कोई सोनोग्राफी करवाई है वो भी हम पूछ लेंगे लेकिन साथ में मंत्री साले मुहमत जी भी है तो पहले हम बात कर लेते हैं साले मुहमत जी चुकि उनको लेकर आए हैं तो क्या स्वास्त ठीक है आप इनका लगतों दम चमक रहे हैं तो वह सब चीज़े देखने इनको लगता भी है कि जसने मेर में किस तरह से यहां की लेते हैं तो कवर्मेंट की जो मेडिशन है उसका फाइदा पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है वो सब मेरे साथ आए हैं तो देखने के लिए और यह बात भी लगातार कही जा रही है कि जो दूसरे लोग है दूसरा गुट कहिएगा बागी कहिएगा वहां पर भी अभी ये कहा जा रहा है कल बयान आया अभी अधिक बंशल जी का कि घर आजाए तो कोई दिकत नहीं है उसके बाद भी कुछ इस तरह के बैयान लगाता रहे आप क्या कहते हैं तो अपर मेरे को एक रूटीन चेक अपी घाथा तो इस तरफ से तो मेरे को अवाइड एडवाइस किया कि जा गे देखा हूं तो यह अब भी इनके महमान मान लेजी है इनके सानेदे में तो शुरू से एनर्जेटिक रहे तो इसले मन करके आने का और मेरी स्माइल से तो मुझे लगता नहीं हूं कि मैं विमार हूं बिल्कु फेट आदमी हो हम कम से कम 10 किलो मेंटर चल रहे हैं साले मोमाजी हम सब 6-6.30 व्रकाउट करते हैं अच्छे से और यहां का बड़ा इक क्या बोलते हैं जो लगाव था मैं सारे जिले घूमे में मैं पूरे राइस्तान की मैं तो सतीष मुन जी से ज़्यादा मैंने घूमें उन्होंने भी देखा नहीं है पहली वह वी बिदायक मैंने मैं भी बनाओ मैं बाद मेरे जशल मेरे कमी रह गई तो मैं इस कमी को दूर करना चाहिए जो फरे लो ऐचरे लो और गणा बैठे लो तो इसलिए हम चर रहे हैं रहें तो अच्छे टगड़ा अटमस्टिक में रहेंगे तो क्या समस्चा पेट बुखार हुआ था पेट फे भी को दिक्कत हुई थी क्योंकि सोनोग्राफी की जो बात है निये एक प्रकॉशन वाइस नहीं को देख लें कुछ भी निया था नातिंग रिपोर्ट भी थी है को दिक्कत नहीं है और बगर में ये था कि भार भी निकलन है थोड़ा सा तो अच्छा भी लगता है तो क्या साले ममा जी ये कहने बाहर निकलना था तो क्या भाई किलेबंदी इतनी मजबूत है कि प्रशांद बैरवा जैसे लोग बाहर निकलने का मतलब है देखो हम सब पॉलिटिकल लोग है जब तक हम आम आदमी के चेरे को नहीं देख सकते हैं तब तक हमारे को डिली डोज मिलती नहीं इसलिए मेरा यह कारण तब आप देख लिए तो गुमा लिजी आम आदमी इनके शकल देख लिए हमारा आद में सही हो गया क्या जबाब देखो यह घुमने का मतलब ही है इन्होंने जो भी का कि राजस्तान पूरा देखा जैसले मेरे बाड़ में नहीं देखा तो जब तक यहां है और देखो किले बंदी करना एक अलग पश्तितिया हैं आज कोई व्यक्ति नहीं चाहता मुख्यमंत्री असो गलो तो कभी जिन्दगी में वह नहीं चाहते हैं कि हम किसी होटल में जाए आज कभी वो दोरे हैं कि जिस प्रकार से विधागों के आप मोल कर रहे हो आज करणू रूपए के बोल रहे हो तो हम किले बंदी नहीं बैठी हो तो कहां बैठी है निसे तो पर भाजपा की चलते हैं यहालत है बिल्कुल हंडेड परसेंट जो लोग पीछे सटेंटर दिल्ली और जेपुर मे तो उनके लिए आने वाले ऐगा हैं तो हम चाहते हैं कि लोग शडेंटर रच रहे हैं महरवानी करके महरवानी करके राजस्तार में इसी परिपार्टी नहीं दालें शडेंटर नहीं रचे जो जनतान पांस साल की सरकार चुनिये उनको काम करने देंग देंगा हम लोग अब सुनने मारा गुजरात में गए हैं गुजरात में क्यों लेके जा रहे हैं अगर पीजिए